तेरी मेरी आँखों में शेरी मजमुवा है निनाब सुहेल साकर का तेरी मेरी आँखों में सुहेल साकर दम्माम में मुकिम है और बहुत ही तवील अर्से से महां कयाम पजीर है लेकिन उनका वतन से राप्ता बहुत ज्यादा है वतन की महबत शायरी से भी जाहिर होती है इन्होंने बतन से दूर रहकर अपना तालुक रखा है अपने बतन से आपके बारे में ये किताब जो है ये कराची में आर्ट्डू पब्लिकेशन में शाया की है और इस पे राय का इधार किया है डॉक्टर फर्मान फतरपुडी ने रफिय अद्दीन राज ने जनाब सहर अंसारी ने और परफेसर आफाक सिद्दीकी ने और इसके अलावा जका सिद्दीकी साहब ने जो इनकी उस्ताद भी है जनाब जका सिद्दीकी साहब मर्हूम ने और गहर होने तक इसमें सुहेल साकिफ साहब ने अपने हलात जिंदगी लिखे हैं किस तरह बच्पत में अपने वालदायन से अलग रहे किसे उनके वालिद साहब ने सुपचपन में साओधी अरब चले के थे तो अपने नाना नानी के पास उन्होंने अपनी तालीम कमल की और फिर उनको वहां साओधी अरब ये खुद भी चले गए और मुलाजमत करते रह आपके बारे में डॉक्टर फर्मान फत्रपुरी ने लिखा है कि सुहिल साकिब दुनिया शेरो अदब के ऐसे तखलीक कारों में नुमाएं आहमियत के हामिन हैं जिन्होंने रिवायत की पासदारी के साथ-साथ-फिक्रोपन के नौ बनो जहान आबाद किये उनके यहां तखलीकियत की रूह में रिवायत की शादावी और जिद्दत की बालीदगी भी है यह जनाव डॉक्टर फर्मान फत्रपुरी की राय है लेकिन एक दिल्चस बात है कि हर नकाद अपनी नजर से देखता है तो जका सिद्दीकी साब को इनों ने बताया कि मेरे उस्ताद है तो आपने तहरीर किया है कि मैंने साकिब की लाइबरेरी देखी जो शो जिगर से लेकर फ़र्द अबास्चाह तक पाकोहिंगा कोई शायर है था इसका किलाम इस लाइबरेरी में मौजूद ना हो साकिब ने इन सब को पढ़ा बार बार पढ़ा लेकिन मुझे अफसूस है कि उनके हाँ क्लासिकी शायरी का सर्माया ना तो उनकी लाइबरेरी में है ना हाफ़जे में ऐसी कमी है जिसका इजाला सिर्फ इस सुरत में मुम्किन है कि वो अपने मुताले का रुख माजी की त है ने या कहलने का मुस्तहिक नहीं हो सकता यह उस्ताद हैं इसलिए उन्होंने जोड़ दिया है कि वो और माजी से राबता रखें ऊपनी शायरी को और जावा बेस्ट करें लेकिन जबके बहुत बड़े नकाद ने कहा है कि उनका माजी उनका रिवायत की भी पास्दारी क और फिक्रो फंड के नौबर नौज जहानवाद की है और जिद्दत की बालीद की उनके हां मौजूद है ये हरे के अपने अपनी राय होती है रसल आपकी पेश करती हूँ हम अपने हम अपनी छाओं में बैठे हैं अब तुम से शिकायत क्या नहो जब वास्ता कोई अदावत क्या मखबब क्या बशे दुनिया में आकर खुद बनाता है जगा अपनी बनो पहचान खुद अपनी भला देगी विरास्त क्या हुआए रक्स में है लहलहाता है हर इक गुंचा तो फिर ऐ बागबा गुल चन पे आई है मुसीबत क्या हुआए तुन्द के रुख पर चरा को जला रखो फक्त इस आहुदारी से बदल जाएगी किस्मत क्या मुझे देखो समझ जाओ कि तुम तंहाई का मतलब मेरे होते हुए बोलेगी तुम से मेरी वहिश्ट क्या क्लेंगे फूल तो पहलेगी कुछ भूचार सुसाकिभ नहू रुसवा महबत में तो फिर ऐसी मह प्रभवें यह ढबी नशिस्त का इतमाम करती है। और उनले अपने बारिकें में जो लिखा है। उसमें गहर होने तक तो इसमें उनोने अपते साथियों पहीं जिकर किया है जिन से उनका वास्ता रहता है और इसके अलावे उन्हीं सेनियर का झा बही है कि जिन से जिनका असर उन पे रहा है अहम असर में इम्तियाद सागिर, आसम सिद्धीक, वालमजीदी, गाविद मंजर, असम बेज़ाद, सईदागा, सहर, तावरु मानी ये तो यहीं पे रहते हैं हमारे दुबई के शायर है हैदराबाद, हैदर हसन जलीसी, नकाश काजमी, अफ्तर साइदी, अमर हुसैनी, जैगल जैदी, आविद रजा शकेप, रजा शकेप, एहमद नवीद, रफिय अदिन राज को तहदिल से सलाम करता हूँ और उनों ने दूसरे सीनियर शोरा में मौतरम जनाब अमीर, अमिर रुस्ताम हाश्मी, जाजिब कुरेशी, आफाक सिद्दी की, जनाब सहर अंसारी, अबुल खैर केशफी, मौतरम गुलनार आपरी, जनाब जमीर जापरी, डॉक्टर फर्मान फर्तेपुरी, जनाब शब जाते रहना साहिए, और उनकी एक घजल और पेश करती हूँ, सुहेल साकिक किताब है, तेरी मेरी आँखों में, धीरे धीरे आसमा तारों से खाली हो गया, शेहर मेरा अब मेरे यारों से खाली हो गया, एक तेरे जाने से ऐसा लग रहा है, अब मुझे जैसे शेहरे मुटियारों से खाली हो गया, जाने की नाफाद की जद में हैं, आईने तमाम आसमाने वक्त नजारों से खाली हो गया, खुश्क होने लग गए हैं, फूल उसकी याद के अब गलिस्तार दिल का महकारों से खाली हो गया, दूर तक मनजर नजर के सामने आने लगा, जैसे र प्रेगिस्तान कोसारों से खाली हो गया, किसमे हिम्मत है नई बस्ती करे आबादब, शेहर दिल तो कपका मेमारों से खाली हो गया, कुछ अजब क्या है अगर ये जिन्दगी भी रूट जाए, गम कदा साकिब अजादारों से खाली हो गया, आज के शायर जनाब सुहिल साकिब, किताब है आपकी तेरी मेरी आँखों में, ये आपकी तस्वीर, तबीह सबा, अर्दु मन्जिल, टॉप्टॉ